हेलो एवरीवन, आज का टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस टॉपिक में मैं आपको बताऊंगा चार्ट पर ये कुछ दो संकेत हैं, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। इसे आप मानो पहला संकेत, इसे आप मानो दूसरा संकेत। जो भी हमारे नए भाई बहन हैं वो समझ जाएं, इन दोनों स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं डिमांड जोन। जो यहाँ स्ट्रक्चर है, एक रेड कैंडल है और एक ये छोटी सी जिसकी बॉडी छोटी है, बिक लंबी है, मतलब बहुत ही एक परफेक्ट कैंडल नहीं है, जिसे आप बोलते हैं डोजी कैंडल टाइप का, इसको बोलते हैं बेस कैंडल। तो ऐसा स्ट्रक्चर अगर आपको कहीं दिख जाए तो इसको हम बोलते हैं डिमांड जोन, और इस स्ट्रक्चर को भी हम बोलते हैं डिमांड जोन। बाकी डिमांड जोन की डिमांड जोन क्या है से लेकर एडवांस लेवल तक उसमें कैसे ट्रेड करके हम पैसे छाप रहे हैं, पूरा हमने वीडियो बना रखी है, आप जाके देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, हाँ, इस स्ट्रक्चर को हम मॉर्निंग स्टार भी बोलते हैं, लेकिन फिर इस स्ट्रक्चर को क्या बोलेंगे? ये तो कोई मॉर्निंग स्टार है ही नहीं है, इसलिए हम मॉर्निंग स्टार शब्द का यूज ही नहीं करते हैं। हम सीधी सी बात है, हमारे थ्योरी में एक ही चीज है कि दोनों की दोनों चीजें हमारे लिए क्या है, डिमांड जोन है। क्योंकि अगर इसको हम मॉर्निंग स्टार मान के ट्रेड करेंगे तो एक बार लो हम हो गए सक्सेस, लेकिन ये स्ट्रक्चर बन गया तो हम क्या कहेंगे, ये तो मॉर्निंग स्टार है ही नहीं है, तो हम यहाँ ट्रेड करेंगे ही नहीं। तो यहाँ का जो प्रॉफिट इस स्ट्रक्चर पे होना चाहिए था वो हमारा प्रॉफिट मिस हो गया। इसलिए हम एक परफेक्ट trading सीख रहे हैं डिमांड जोन के बेस पर। तो दोनों को मैं बता चुका हूं, ये रिवर्सल पैटर्न है, ये कंटिन्यूअस पैटर्न है, ये दोनों ही हमारे डिमांड जोन है। ये स्ट्रक्चर अगर बनने लगे चार्ट पर तो समझ जाओ अब बहुत ज्यादा चांस हो गया है कि इस स्ट्रक्चर के बाद में अब प्राइस, ये बना दी स्ट्रक्चर, एक दिन ये लगा, दूसरा ये, तीसरा दिन, तीन दिन में स्ट्रक्चर बन गया, तो बहुत ज्यादा चांस होता है कि प्राइस अब यहां से करके ऊपर जाएगी। ऐसे एक दो तीन दिन में स्ट्रक्चर बन गया तो चौथे दिन से चांस है प्राइस यहां से ऊपर जाएगी। लेकिन रुकिए ध्यान से, तुरंत नहीं वीडियो क्लोज करके बस कल से करना शुरू कर दे। यूज कैसे करना है, कहते हैं अगर पूरी परफेक्ट जानकारी होगी तो आप पैसा बना सकते हैं। अगर आपने उसमें एक छोटी सी भी गलती कर दी तो आपका बहुत बड़ा लॉस हो सकता है, इसलिए पूरी बात को ध्यान से सुन लीजिए, नो इशू। इन दो स्ट्रक्चर को हमने इसलिए डिस्कस कर दिया, जो हमारे नए भाई बहन है उनके लिए डिस्कस किया, बाकी इसकी पूरी बेसिक जानकारी डिमांड जोन क्या है बता रखा है। और जो भाई पुराने व्यूअर हैं वो समझ जाए कि ये स्ट्रक्चर बन गया तो अब हम ट्रेड प्लान कर सकते हैं ऊपर जाने के लिए। जी हाँ, जैसा बोला पैसा छापने की मशीन, वैसा ही हो सकता है। कैसे? अब मैं थोड़ा चार्ट पे आता हूं दोस्तों। अब इसकी कुछ टर्म कंडीशंस हैं, ज्यादा नहीं कुछ है, थोड़ी सी है, ध्यान सुनिएगा ध्यान से, थोड़ा जूम, ठीक है, सॉरी इसको हटाना पड़ेगा ड्राइंग को। हाँ, ये एल एन टी कंपनी का हमारा चार्ट है।
ये स्ट्रक्चर कब बनेगा, जो टर्म कंडीशन है इसको आप नोट कर लेंगे वीडियो देखने के बाद। ये स्ट्रक्चर में कंडीशन है, आपको मैं पहले दिखाता हूं वीकली का एक टाइम फ्रेम ओपन करता हूं एल एन टी कंपनी के चार्ट पर, वीकली का टाइम फ्रेम का ड्राइंग को मैं करता हूं फटाफट डिलीट, इसको हमने आपको बता दिया। ठीक है दोस्तों, हम पहले खोलेंगे वीकली का टाइम फ्रेम। ठीक है, वीकली बता रहा हूं, ऐसे मंथली होगा, ऐसे डेली होगा। ये एल एन टी कंपनी का चार्ट है, ये वीकली का टाइम फ्रेम हमने दोस्तों ओपन किया हुआ है। वीकली का टाइम फ्रेम पर आप कहीं ना कहीं देखेंगे कि यहां पर एक ड्रॉप, एक दो तीन चार पांच, ये पांच क्या है, बेस कंडल है जिसे आप बोलते हो डोजी कंडल, और उसके बाद एक बिग ग्रीन कंडल आई है। तो डिमांड जोन बन गया ना। अभी आपको याद होगा हमने ना एक रेड कंडल बनाई थी, उसमें एक बेस कंडल बनाई थी, उसके बाद एक ग्रीन कंडल बनाई थी। तो बेस कंडल एक दो तीन चार पांच भी हो सकती हैं। तो हमारा क्या हो गया, ये इतनी कंडल्स को मिला के हमारा एक डिमांड जोन बन गया। अगर इस डिमांड जोन की हम मार्किंग करते हैं तो बेस कैंडल की बॉडी से प्रॉक्सिमल लाइन और उन सभी बेस कैंडल में जिसकी बिक सबसे नीचे गई है वहां से हम डिस्टल लाइन ड्रा करते हैं। प्रॉक्सिमल लाइन क्या है, डिस्टल लाइन क्या है, ये सब वीडियो अवेलेबल, आप जाके देखिए दोस्तों, मजा आ जाएगा पैसा कमाने में आपको। ये हमने एक वीकली का टाइम फ्रेम ओपन किया, तो अभी हमने जो आपको स्ट्रक्चर बताया है, जो भी स्ट्रक्चर बताया आपको कि अगर ऐसा स्ट्रक्चर बने, मतलब डिमांड जोन, ये डिमांड जोन अगर एक तो होता है कि डिमांड जोन में कोई चीज आए तो हम खरीद लें, या तो आपको हम बता चुके हैं। कभी-कभी क्या होता है कि हम ट्रेडिंग करने में डरते हैं कि यार ये चीज ऊपर तो जा रही है, इसमें हम क्या करें, खरीदें कि ना खरीदें, डर लगता है। तो उसे कंफर्मेशन को मैं बता रहा हूं कि ये चीज अगर बन गई तो आपको डरने की फिर ज्यादा जरूरत नहीं है। आप एक चीज सोचो, अब यहां पर प्लीज ध्यान सुनिएगा, प्राइस मैंने पहले क्या किया, एक वीकली का डिमांड जोन ये मार्क किया था, अब मैंने इसको डेली में कर दिया कन्वर्ट। हाँ, मैं और चीज बता दूं, वो जो स्ट्रक्चर हमने बताया है, जब तक आप एक बिगिनर हैं तब तक आप ये समझ लीजिए वो स्ट्रक्चर डेली के टाइम फ्रेम पर देखना है, उसका क्या रीजन है अभी के लिए आप ये समझ जाओ। अगर उस स्ट्रक्चर को आप वीकली या मंथली पर जाकर ट्रेड करने लगोगे तो आपका stop loss बड़ा हो सकता है। तो हम बड़ा stop loss अननेसेसरी क्यों लेंगे, हमें बड़ा स्टॉप लेना ही नहीं है। stop loss तो मुझे लेना है दो रुपए और प्रॉफिट लेना है हमको दस रुपए, पांच गुना लेना है। तो हम अभी से कंफर्म कर रहे हैं वो स्ट्रक्चर जो आप देखना चाह रहे हैं वो आपको डेली के टाइम फ्रेम पर देखना है। लेकिन अब ये नहीं कि ये स्ट्रक्चर कहीं भी बन जाए तो हम तुरंत बन गया, तीन दिन में स्ट्रक्चर बन गया, चौथे दिन बस बाय कर लो, नहीं। वो स्ट्रक्चर वीकली या मंथली के डिमांड जोन को हिट होने के बाद बनना चाहिए। ये हमने जो एक ये वीकली का डिमांड जोन मार्क किया था, मैं इसको बता रहा हूं आपको, नो इशू। मैं इसको एक, आ, मैं रेक्टेंगल से मार्क कर देता हूं, नो इशू, थोड़ा सा सही रहेगा। जितनी एरिया ले रहा हूं उतना मार्क कर रहा हूं। बेस कैंडल की बॉडी से प्रॉक्सिमल लाइन और उन सभी बेस कैंडल की ये दोस्तों थोड़ा सा और जूम करता हूं, ठीक है। देखिए दोस्तों पेशेंस के साथ देखिएगा, पेशेंस का ही पैसा है मार्केट में, वो चाहे सीखने में हो चाहे ट्रेड लेने में हो। ये हमने ड्रॉप और ये पांच बेस कैंडल्स, उसके बाद एक लेग आउट ग्रीन कैंडल है, इसका एक वीकली डिमांड मार्क किया। कहीं ना कहीं आप देखेंगे प्राइस गिरते हुए आती है दोस्तों, प्राइस गिरते हुए आती है और हमारे इस वीकली के डिमांड जोन, यही तो वीकली डिमांड जोन था जो हमने मार्क किया था रेक्टेंगल से, क्योंकि डेली में ज्यादा कलर बन गई है तो वही हाई वही वीकली के एरिया यह है। प्राइस गिरते हुए आती है इस वीकली के डिमांड जोन में। अब जो हमारे पुराने व्यूअर हैं वो तो एल एन टी में यहां पर अच्छा खासा पैसा बना लिए होंगे अगर उन्होंने ट्रेड को फाइंड आउट किया होगा टाइम पर। क्यों? क्योंकि उसी वीकली में कहीं ना कहीं ये ड्रॉप तीन बेस लगाउट पैटर्न का डिमांड जोन था। प्राइस अगेन इस वीकली के डिमांड जोन में और प्लस इस डेली के डिमांड जोन साथ में एंट्री देती है और प्राइस नॉन स्टॉप ऊपर जा रही है। कोई बात नहीं। कभी कभी क्या होगा, मार्केट में बहुत ज्यादा सेलिंग प्रेशर चल रहा होगा, मार्केट में बहुत ही उल्टी सीधी न्यूजें आ रही होंगी, आपको डर लग रहा होगा कि प्राइस डिमांड जोन में आ तो गई है लेकिन बाई करें कि ना करें। उस डर से बचने के लिए यह बता रहा हूं। तो जब प्राइस किसी वीकली या मंथली के डिमांड जोन में अप्रोच कर जाए, अप्रोच करने के बाद में वो दोनों जो स्ट्रक्चर बना था, जैसे प्राइस यहां पर हमारे वीकली के डिमांड जोन को गिरते हुए अप्रोच करी और वीकली के डिमांड जोन में हिट होने के बाद में आप प्लीज इस स्ट्रक्चर देखना, इस रेड को देखना, रेड कैंडल आ गई, बताया था अभी डिमांड जोन आपको ना, एक रेड कैंडल आ गई। और अगर आप इन दोनों को ही मान लेते हैं बेस कैंडल, इन दोनों को ही मान लीजिए बेस कैंडल, नो इशू। उसके बाद एक ये ग्रीन कैंडल आ गई, तो कहीं ना कहीं ये एक दो तीन चार, इन चारों कैंडल्स को मिला करके कहीं ना कहीं हमारा एक डिमांड जोन बन गया ना। हाँ देखिए, मैं बार बार बोलता हूं थंब रूल कुछ नहीं है, सब कुछ प्राइस है। अब मैंने आपको वहां पे डिमांड जोन में दिखाया था सिर्फ एक बेस कैंडल और बोला था तीन दिन लगेंगे इस स्ट्रक्चर को बनने में, समझ जाओ चौथे दिन से प्राइस अब ऊपर जा सकती है। तो अब कहेंगे यहाँ पर तो चार दिन लग रहे हैं। देखिए बेस कैंडल का जितना नंबर बढ़ जाएगा तो उतने दिन ज्यादा हो जाएंगे ना। बाकी आप डिमांड जोन सप्लाई जोन क्या है बेसिक पूरा देख लीजिए, उसके बाद पैसे छपेंगे सर जी, पैसे छपेंगे। तो ये ड्रॉप हो गया, ये दो बेस कैंडल हम कर रहे हैं कंसीडर। उसके बाद ये बिग ग्रीन कैंडल आ गई, तो हो गया ड्रॉप बेस रैली। इन चारों कैंडल्स को मिलाकर के हमारा डिमांड जोन क्रिएट हो गया। तो संकेत तो मुझे मिल गया ना, संकेत तो मिल गया। और संकेत मिलने के बाद में क्या हुआ देखिए, ये, ये अब ऑल टाइम हाई पहुंच गया। अब तो ऊपर कोई सप्लाई जोन भी इसको रोकने के लिए नहीं है। लेकिन अगर हमको खरीदना चाहते शेयर को तो ये नहीं कि यहां पे जाके पकड़ ले, नहीं। जैसे संकेत मिल गया था उसके तुरंत बाद आपको डिसीजन लेना लेना चाहिए था कि क्या एंट्री करनी है, कहां पे stop loss लगाना है। अब ये नहीं शेयर भाग चुका है, इन दो कैंडल्स में बहुत ज्यादा प्राइस में हाइक आ चुका है, कहीं ना कहीं प्राइस गैप मार मार के ऊपर जा रही है। तो ये संकेत जो मैंने बताया था, मैं चाहता हूं जो मैं आपको बताऊं दिखाऊं वो आपको बताऊं। संकेत क्या था? यही संकेत था कि किसी वीकली या मंथली के डिमांड जोन को प्राइस पहले हिट करें, हिट करने के बाद में डेली के टाइम फ्रेम पर आपको जाना है। पहले तो प्राइस गिरते हुए आपको देखना है, प्राइस गिरते हुए किसी मंथली या वीकली के डिमांड जोन को क्या हिट कर दी है। जैसे आप इसने वीकली को हिट कर दिया, फिर हिट कर दिया वीकली को, ठीक है। अब तुरंत जाएंगे डेली के टाइम फ्रेम पर। डेली के टाइम फ्रेम पर आप देखेंगे कि क्या यह स्ट्रक्चर बना। अगर ये स्ट्रक्चर कहीं बन गया तो समझ जाइए कि एक बुलिश मूवमेंट को प्रूफ कर रहा है कि ये, ये रैली कंटिन्यू रह सकती है। ठीक है दोस्तों, अब बात आती है कि इसका ट्रेड प्लान क्या होगा। मैं इसको डिलीट करता हूं रेक्टेंगल को। इसका क्या होगा ट्रेड प्लान? प्राइस वीकली के डिमांड को हिट करती है, डेली में हमने कन्वर्ट किया, डेली में जाके देखा है ड्रॉप, दो बेस और एक रैली, डिमांड जोन का स्ट्रक्चर बन गया। दैट मीन्स अब ये रैली कंटिन्यू हो सकती है। ये डिमांड जोन, एक होता है डिमांड जोन में आके एंट्री करना, एक होता है डिमांड जोन बन गया तो भी एक शो करता है कि ये प्राइस जो है बुलिश मूवमेंट ये कंटिन्यू रह सकता है। ट्रेड प्लान क्या होगा? सपोज करिए कि एक दो तीन चार दिन बाद ये रैली बन गया, आपने क्या किया, यहां कहीं पर आपने बाय कर लिया, यहां कहीं पर। अब पूरी बात सुन लीजिए, पूरा बताऊंगा डिटेल में, बस और एक मिनट। सपोज करिए आपने यहां पे बाय कर लिया, तो अब आपका stop loss क्या होगा, टारगेट क्या होगा, ठीक है। टारगेट तो नेक्स्ट सप्लाई जोन ही रहता है, हमने बता दिया आपको। अब इसमें सबसे बड़ी बात है, पहले तो आप इसे लीजिए कि stop loss क्या होगा। देखिए आपका ये जो जिस डिमांड जोन ने आपको ये संकेत दिया है कि प्राइस ऊपर जाएगी, उसी डिमांड जोन की जो ये डिस्टल लाइन है उसको मार्क करिए और जो प्रॉक्सिमल लाइन है उसको मार्क करिए, ठीक है। इसी डिमांड जोन ने ड्रॉप दो बेस लेग आउट मतलब रैली, डीवीआर पैटर्न का डिमांड जोन बन गया। ये बनते ही मैं अलर्ट हो गया कि प्राइस यहां से ऊपर जा सकती है, तो हमने यहां कहीं बाई कर लिया बनते ही। यहां बाई कर लिया तो देखिए मार्केट, मार्केट देखिए हम एनालिसिस कर सकते हैं, हम एक आइडिया लगा सकते हैं कि हाँ प्राइस में क्या हो रहा है, हो सकता है। बाकी मार्केट सुप्रीम है, मार्केट में हम अपने ज्यादा से ज्यादा स्ट्रेटजीज को यूज करके हम ज्यादा से ज्यादा पैसा कमा सकते हैं। जितनी कम स्ट्रेटजी यूज करेंगे उतना कम पैसा कमाएंगे, या यूं कह सकते हैं उतना ज्यादा लॉस ले सकते हैं। यहां हमने बाय कर लिया, सपोज करिए ये शेयर यहां से ऊपर नहीं गया। देखिए मैं आपको सब कुछ हरा हरा नहीं दिखाने वाला हूं कि हरा हरा दिखाऊं आपको अच्छा लगे। हर चीज सच क्या है वो भी बताऊंगा और क्या हो सकता है वो भी बताऊंगा। यहां से प्राइस ऊपर नहीं गई, आपने एंट्री कर लिया और प्राइस यहां से नीचे आने लगे, तो नो इशू, कोई बात नहीं है। हमने कहा आपने डिमांड जोन की तो मार्किंग कर दिया ना प्रॉक्सिमल डिस्टल लाइन से, जो डिमांड जोन बना था, जिस डिमांड जोन को देख के आपने बाई किया था उसी डिमांड जोन के प्रॉक्सिमल डिस्टल को आपने तो मार्क करके रखा हुआ पहले से ही। अगर प्राइस आती है तो पुराना जो रूल है उसके रिकॉर्डिंग हम क्या करेंगे, यहां पर कुछ और क्वांटिटी ऐड कर लेंगे। अगर हमने यहां पर 20 क्वांटिटी ऐड कर लिया था और प्राइस नीचे आने लगी तो नो इशू, 10 क्वांटिटी हम यहां भी ऐड कर देंगे। stop loss तो वही है, जो डिजिटल लाइन है उसके नीचे रखेंगे। अब दोस्तों इतनी सारी स्ट्रेटजी यूज करने के बाद में stop loss हिट हो, इसका चांस बहुत कम हो जाता है। अगर उसके बाद भी हिट हो जाता है तो हम एग्जिट करने में भी कोई कंप्रोमाइज नहीं करने वाले हैं। बस मैं ये बताना चाहता हूं, इस स्ट्रेटजी का जो सेकंड सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अगर इसे बोलते हैं कि कोई प्राइस रनिंग कंडीशन में चल रही है, चल रही ऊपर तरफ, आपको बीच में कैच करना है, तो ऐसी कंडीशन में आप यह हमेशा याद रखें, जितनी क्वांटिटी आपने रिस्क मैनेजमेंट के हिसाब से डिसाइड किया था, आपका रिस्क मैनेजमेंट अगर कहता था कि हमको यहां पर 30 क्वांटिटी बाई कर सकते हैं इस शेयर के, रिस्क मैनेजमेंट क्या है वो उसको मैंने टेलीग्राम पे पूरा डिटेल में बता रखा है, उसको आप जरूर पढ़ लीजिएगा। अगर आपका रिस्क मैनेजमेंट कहता है कि यहां पर मैं इसकी 30 क्वांटिटी बाई कर सकता हूं, तो रिस्क मैनेजमेंट करता है थर्टी क्वांटिटी बाई कर सकता हूं। तो अगर आप रनिंग ट्रेड, रनिंग इसे क्या बोलते हैं, रनिंग ट्रेड है, भाग रही है प्राइस, आप बीच में कैच कर रहे हैं इस संकेत को देख करके, तो पूरी थर्टी क्वांटिटी हम नहीं बाई करने वाले हैं इस रूल के रिकॉर्डिंग। इस पर फिर हम सिर्फ और सिर्फ यहां पर पंद्रह क्वांटिटी ऐड करेंगे। रिमेनिंग जो पंद्रह क्वांटिटी बचेंगी वो हम इस वाले डिमांड में अगर प्राइस वापस आ गई, ऊपर नहीं गई, जो हमने सोचा था वैसा नहीं होनी चाहिए, तो जो पंद्रह क्वांटिटी बच गई तीस में से, उस पंद्रह को हम इस डिमांड में ऐड कर देंगे। इससे क्या फायदा होगा, हमारा जो प्राइस वो एवरेज हो जाएगा। stop loss तो रूल वही है डिजिटल लाइन के नीचे, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है प्राइस, अब कहेंगे सर मैं सारी क्वांटिटी यहीं ऐड करता डिमांड जोन में, देखिए ऐसा है, अभी तो मार्केट ऊपर जा रही है तो प्राइस तुरंत ऊपर चले, चलने जा रही है। कभी-कभी क्या होगा कि आपको सब कुछ दिखेगा कि वीकली की डिमांड प्राइस हिट कर चुकी है, सब कुछ हिट कर चुकी है, लेकिन इतनी पैनिक सिचुएशन चल रही होगी कि आपको डर लगेगा कि मैं क्या करूं, बाई करूं ना करूं। और जब यहां से भागने लगेगा तब आप जब आप बीच में पकड़ लेंगे तो आप सोचेंगे कि पकड़ लिया है और तुरंत ऊपर गई तो कोई बात नहीं, और हल्का भी नीचे आ गई तो आप सोचोगे अब क्या करें, अब तो नीचे आ रही है। तो उसी का पूरा मैंने ट्रेड प्लान आपके साथ में डिस्कशन किया कि अगर आपको लगे कि जो वीकली के डिमांड को प्राइस हिट करी है ये चलेगा कि नहीं चलेगा, तो नो इशू, वेट कर लीजिए, कोई एक डिमांड जोन बन जाए डेली के टाइम फ्रेम पर, और उसके बाद में क्या करिए, बन गया डिमांड जोन, दैट मीन्स कि ये एक बुलिश मूवमेंट को शो कर रहा है, आप वहां पर कैच कर सकते हैं उस पोजीशन को। हाँ, ऑप्शन ट्रेड के लिए रूल नहीं है, पहले सीधे बता रहा हूं, नो ऑप्शन ट्रेड के लिए तो हम एक बार को इस वाले डिमांड में प्राइस आ रही है तो यहां पे बाय कर सकते हैं लोअर लेवल पर। भागते हुए ट्रेड को हम बीच में ऑप्शन ट्रेडिंग नहीं करने वाले हैं, इधर रखिएगा। ये सिर्फ सिर्फ इक्विटी ट्रेडिंग के लिए बता रहा हूं कि प्राइस भाग रही है, आपको लगता है भाग जाएगी, एंट्री आपकी मिस हो चुकी है, तो आप यहां पर बीच में कैच कर सकते हैं, नो इशू। लेकिन ऑप्शन ट्रेडिंग का एक ही रूल होता है, जितना बॉटम पे जितना आप पिन पॉइंट पे बाय कर सके वो आपके लिए उतना ही अच्छा होता है। तो आज मैं सीखा कि डिमांड जोन में तो हम एंट्री करते करते थे, दूसरी नई बातें सीखा कि अगर डिमांड जोन क्रिएट हो गया है, बन गया है, तो उस डिमांड जोन में द्वारा प्राइस आए वहां तो एंट्री करते करते थे। आज ये सीखा कि डिमांड जोन बन गया है तो वो भी खुद में प्रूफ कर रहा है कि अब प्राइस यहां से कंटिन्यू ऊपर जा सकती है। दोस्तों उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको बहुत ही पसंद आई होगी। इसके लिए अगर पसंद आई है तो लाइक comment जरूर करिएगा और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.